बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आपका रमज़ान बहुत अच्छा गुज़र रहा होगा इंशाअल्लाह। रमज़ान के दिनों में बेकरी आइटम्स बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किए जाते हैं तो ये एक प्लेन Coconut Cake की रेसिपी है। लेकिन आज मैं कोशिश कर रही हूँ कि आपके साथ इसका एक परफेक्ट गाइड शेयर करूँ कि आप घर पर एक plain cake कैसे परफेक्टली मेजरमेंट्स के साथ बना सकते हैं। सबसे पहले हमने लिया है 100 gram of room temperature butter और उसमें मैंने 150 ग्राम यानी one fourth cup of caster sugar use की है।
You can replace it also with a normal sugar. उसके बाद इसमें जाएंगे तीन अदद अंडे। हम room temperature अंडे यूज़ करेंगे और वन बाय वन इसको हम पोर्शंस में जब एक अंडा अच्छे से इस बैटर में मिक्स हो जाए तो दूसरा ऐड करेंगे। जब हम plain cake की बात करते हैं तो उसमें आप अगर तीन से कम अंडे यूज़ कर रहे हैं तो cake कभी अच्छा नहीं बनेगा, ये आप पहले से दिमाग में रख लें। क्योंकि जब plain cake बनाने की बात होती है तो उसमें आप मेज़रमेंट्स को परफेक्ट मेज़र करके डालेंगे। तीनों अंडों को अच्छे से वेल corporate करने के बाद जब बैटर रेडी हो जाए तो सबसे पहले हम इसमें डाल रहे हैं नमक। नमक इसलिए इसमें यूज़ होता है कि जितने आप Ingredients ऐड करें उसके जो फ्लेवर्स हैं उसको ये बैलेंस कर देता है। तो फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल इसमें जा रही है two pinch of salt, one teaspoon of vanilla essence, one teaspoon of baking powder, one four cup of vegetable oil, two tablespoon of coconut powder, not a desiccated coconut, half cup of butter milk. Butter milk घर पे आसानी से रेडी होता है, जस्ट गर्म दूध में थोड़ा सा विनेगर डाल दें और 10 मिनट बाद आपका butter milk रेडी है। इन तमाम चीज़ों को हम electric beater की मदद से हल कर लेंगे। उसके बाद इसमें जाएगा 250 ग्राम्स यानी वन कप ऑफ Flour, लेकिन इसको हम पोर्शंस में ऐड करेंगे और electric beater की मदद से इसको मिक्स करेंगे। आपने ओवर मिक्स नहीं करना, बिल्कुल लो स्पीड पर आपने इसको 30 सेकंड तक ईच जो आप एडिंग करते हैं, एडिशन करते हैं, उसको आपने मिक्स करना है या जब तक इसमें वाइट डिसअपेयर्स ना हो जाए। तो जब हमने दूसरी बार इसमें Flour ऐड किया है तो उसके बाद इसको इस तरह से थोड़ा मिक्स कर लें ताकि जब आप beater को ऑन करें तो एकदम से उड़े ना, वरना अदरवाइज़ पे ऐसा होता है कि आटा उड़ने लगता है। और आप देख भी सकते हैं इसका जो बैटर है इससे पता चला है कि cake जो है बहुत ज़बरदस्त इसकी जो बेस है वो बन रही है। मैं इसको जस्ट थर्टी सेकंड पे लो स्पीड पे ही हल कर रही हूँ, ज़्यादा आपने ओवर मिक्सिंग नहीं करनी। और बस इसको अच्छे से आपने जो है मिक्स करने के बाद हम एक मोल्ड इसके लिए ग्रीस करेंगे। आप चाहें तो oil से ग्रीस करें, बटर से ग्रीस करें, आप Flour इसमें डस्ट कर सकते हैं, बटर पेपर जो है वो लगा सकते हैं। मैंने सिंपल इसमें Flour डस्ट करके जो बैटर है इसमें शिफ्ट कर दिया है।
तीन से चार बार आपने इसको इस तरह से मोमेंट देनी है, टिगल करना है ताकि जिसमें जो एयर बबल्स हैं वो ख़त्म हो जाएं। और जब cake फूले तो वो ओवर फूले ना, यानी इवन हो, उसमें एयर बबल्स ना हो। ऊपर से अच्छा इसमें मैं two tablespoon dessicated coconut sprinkle कर रही हूँ। दरमियान में ये कट इसलिए होता है ताकि दोनों साइड्स पे इवनली जो है वो बेक हो। और इसको आपने 170 डिग्रीज़ पर इलेक्ट्रिक ओवन में 35 मिनट्स तक बेक करना है, प्री हीटेड ओवन में। जब ये बेक हो के आ जाए तो 10 मिनट तक आपने इसको बस हाथ नहीं लगाना। उसके बाद आप इसका टूथपिक टेस्ट कर लें, अगर क्लीन है तो ये रेडी है। अच्छा, हम जब cake बेक करते हैं तो उसमें अगर आप कोई पाउडर ऐड करते हैं, अगर जैसे कि मिल्क पाउडर या मैंने इसमें coconut powder यूज़ किया है, इसके अलावा लोग कॉर्नफ्लोर यूज़ करते हैं तो उससे इसका टेक्सचर बहुत अच्छा आता है। लेकिन कॉर्नफ्लोर मेरे ख़्याल से एक हेल्दी ओपिनियन नहीं है, तो आप इसमें कोई मिल्क पाउडर यूज़ कर सकते हैं या आप coconut powder, क्योंकि कोकोनट मिल्क पाउडर cake है बेसिकली, तो आप इसमें इस किस्म की चीज़ें यूज़ कर लें, उससे इसका टेक्सचर बहुत अच्छा आता है। आप इसका कलर और टेक्सचर देख सकते हैं। अगर आपने मेजरमेंट्स ठीक की होती हैं तो ये बहुत परफेक्ट बेक होता है। तो मैंने तो ये cake इफ्तारी के टाइम और सहरी के टाइम भी बहुत इंजॉय किया है। आप भी इसको ज़रूर ट्राई करें, बहुत इजी है बनाना। इंशाअल्लाह फिर मिलते हैं, तब तक के लिए अपना ख़याल रखें। अल्लाह हाफिज़।